Hello everyone, this is Simran Sondhi और आज मैं आपको एलिमेंट्स ऑफ design के बारे में बताऊंगी। Design एलिमेंट्स जो होते हैं वो एक किसी भी विजुअल design की एक बेसिक यूनिट होते हैं। इसमें line, direction, shape, size, texture, colour, ये सारी चीज़ें आती हैं। तो सबसे पहले जो एलिमेंट ऑफ design होता है वो होता है कलर, जिसके बारे में हम जानेंगे। कलर, कोई भी चीज़ का कलर हमें कैसे दिखता है? जब किसी भी चीज़ पे एक लाइट पड़ती है और वो लाइट रिफ्लेक्ट होके हमारी आंखों पे पड़ती है तो वो तो वो चीज़ तब हमें दिखती है और तभी उसका कलर दिखता है। कलर थ्योरी और कलर व्हील हम कई बार पढ़ते हैं और ये आपके ग्रेजुएशन कोर्स में भी था, लेकिन अगर पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स में ये सब इतना डिटेल की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें मैं आपको कलर्स के तीन कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं उसके बारे में बताऊंगी। पहला ह्यू। ह्यू तो होता है कलर की मेन प्रॉपर्टी होती है जिससे हम पहचानते हैं ये रेड कलर है, ये येलो कलर है, ये एक ह्यू होता है। सैचुरेशन, सैचुरेशन से हमें पता चलता है कि कलर की डलनेस और ब्राइटनेस कितनी है, वो कितना वाइब्रेंट कलर है, रेड कितना रेड है और ब्लू कितना ब्लू है, ये हमें सैचुरेशन से पता चलता है। ये हम किसी भी कलर में ग्रे कलर की मात्रा ऐड और थोड़ा सा कम ज़्यादा ऐड करके पता चलता है। तीसरा है वैल्यू या टिंट या शेड। किसी भी कलर में अगर आप ब्लैक कलर ऐड करते जाओगे वो डार्क होता जाएगा, तो उसको उस कलर का शेड कहेंगे। और अगर उसी कलर में, यहाँ कलर से हमारा मतलब है ह्यू में, उसी ह्यू में जब आप वाइट कलर ऐड करते जाओगे उसको हम उसका टिंट कहेंगे। कलर्स हमारे जैसे पिंक एक टिंट है और मरून एक शेड है, रेड यहाँ पे ह्यू है, ठीक है। अब विजुअल design में कलर्स कहाँ कहाँ यूज़ होता है। कलर का यूज़ एक बैलेंस बनाने में, हार्मनी बनाने में यूज़ होता है, या फिर जो भी देखने वाला है उसकी नज़रों, उसका एक स्पेसिफिक मूड डेवलप करने के लिए भी कलर का यूज़ किया जाता है, या फिर किसी भी एक design में थीम क्रिएट करना भी कलर के द्वारा किया जाता है कि अगर कोई थीम हम सोचें, अगर एक्वा रिलेटेड है तो ब्लू एक बहुत इंपॉर्टेंट कलर प्ले करेगा, अगर किसी की थीम लव या कुछ वैसी है तो रेड बहुत इंपॉर्टेंट कलर प्ले करेगा। कलर्स काफ़ी सिंबॉलिक भी माने जाते हैं। अलग अलग कल्चर्स में अलग अलग कलर्स की अलग अलग मीनिंग होती है। कहीं पे आ, अच्छे ओकेजन्स पे वाइट पहना जाता है तो कहीं पे रेड पहना जाता है, कहीं पे ब्लैक पहना जाता है। तो हर कल्चर का अलग कलर की सिग्निफिकेंस होती है।
कलर एक आइडेंटिटी क्रिएट करने के लिए भी आ, किसी ब्रांड की या डिज़ाइन प्रोडक्ट की एक आइडेंटिटी क्रिएट करने में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और कलर्स क्या जो व्यूअर्स हैं उनको डिज़ाइन के को अलग अलग तरीके से इंटरप्रेट करने के लिए भी अलाउ करता है। एक ही कलर अलग लोगों को अलग अलग इमोशंस डेवलप करवा सकता है। ठीक है? नेक्स्ट जो अब हम एलिमेंट के बारे में पढ़ेंगे वो है लाइन। लाइन क्या है? मूविंग पॉइंट को हम लाइन कहते हैं। लाइन कई तरीके की होती है, जैसे कि वर्टिकल लाइन। वर्टिकल लाइंस जो हमारी eyes top to bottom carry करती हैं। जब हम कुछ चीज़ ऊपर से नीचे जो लाइन जाती है वो वर्टिकल लाइन है। इससे हमें लंबाई की फीलिंग आती है। ये उन लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो थोड़े फैट हैं या शॉर्ट हाइटेड हैं। ये इससे डिग्निटी या स्ट्रॉन्गनेस या डिग्निटी की फीलिंग आती है। अब हॉरिजॉन्टल लाइन हमारी eyes red left to right move करती है, ठीक है। ये हमें फीलिंग ऑफ विड्थ देती है, चौड़ा ज़्यादा नज़र आता है। ये कलर्स हम पाइपिंग में ये लाइन के द्वारा पाइपिंग्स इसकी एग्जांपल है, कॉलर्स हो गए या बटन के थ्रू या योक के लेस के थ्रू। और इस लाइन से हमें सॉलिडिटी या डाउन टू अर्थ की फीलिंग आती है। अब डायगोनल लाइंस यानी स्लैंटिंग लाइंस, ये चौड़ाई का इफेक्ट कम करती है और हाइट का बढ़ाती है, ठीक है। नेक्स्ट है कर्व्ड लाइंस। ये सर्कुलर फीलिंग्स डेवलप करती हैं, जैसे इसमें कफ हो गया, कॉलर हो गया, नेक लाइन हो गई, उसमें ये यूज़ की जाती हैं। ये किसी भी ड्रेस में ग्रेसफुलनेस, सॉफ्टनेस या फेमिनिटी लाने का काम करती हैं। अगर यही कर्व्स लेंथ वाइज हैं तो ये आपको हाइट की फीलिंग देंगे और विड्थ वाइज हैं तो फिर ये आपको चौड़ाई की फीलिंग देंगे, ठीक है। V shape lines, V shape line से हम वी जो इंग्लिश का अल्फ़ाबेट है वो शेप कहते हैं। अगर ये बाय the way जैसे हमने नेक लाइन में यूज़ किया, अगर ये वी गहरा है तो ये आपको हाइट की फीलिंग देगा, और अगर इस वी के जो टॉप के पोर्शंस हैं इनको चौड़ा चौड़ा कर दिया गया तो ये आपको विड्थ की फीलिंग्स देंगे। ब्रोकन लाइंस वो होती हैं जो हर थोड़ी देर में अपना डायरेक्शन चेंज करती हैं या टूट जाती हैं या थ्रू आउट ये सेम नहीं रहती। ये अलग अलग तरीके की डिफरेंट टाइप्स ऑफ लाइन को एक ड्रेस में किसी तरह से लाते हैं, लेकिन इन्हीं का करेक्ट साइज और शेप लेकर के बहुत अच्छा अच्छा डिज़ाइन भी क्रिएट किया जा सकता है और साथ ही साथ कई बार इससे एक बहुत ख़राब डिज़ाइन भी हो सकता है।
नेक्स्ट है पॉइंट। पॉइंट इज़ बेसिकली किसी चीज़ की बिगनिंग भी कह सकते हैं और एंड भी कह सकते हैं। पॉइंट से क्या होता है, एक स्पेस या इमेजिनेशन बिल्डअप हो जाता है। अगर डिज़ाइन में कोई एब्स्ट्रैक्ट पॉइंट्स होते हैं, वो ह्यूमन इमेजिनेशन को आ, करते हैं कि वो कुछ और सोचे, अपनी इमेजिनेशन क्रिएट करे, और किसी एक पॉइंट पे अगर कुछ एम्फेसिस दिया जाए तो वो डिज़ाइन का फोकल पॉइंट भी हो सकता है। नेक्स्ट है शेप। शेप एक टू डायमेंशनल फिगर होती है। जैसे अगर एक पीस ऑफ पेपर पे हमने स्क्वायर ड्रॉ किया है तो वो दो चार लाइन से बना हुआ है और वो किसी भी चीज़ को एक एम्फेसाइज कर सकता है। शेप्स हम प्रिंट के फॉर्म में भी यूज़ करते हैं, और जैसे टाइप्स ऑफ शेप्स लेते हैं हम। ज्योमेट्रिकल शेप्स क्या होती हैं, जो स्पेसिफिक रूलर से या फिर अपने ज्योमेट्री सेट में से कंपास ले लिया, उनकी हेल्प से बनाए जाते हैं। जैसे स्क्वायर हो गया, सर्कल, ट्रायंगुलर, पैरेललोग्राम, ये सब ज्योमेट्रिकल शेप्स में आती हैं। ऑर्गेनिक शेप्स क्या होती हैं, जो कि नेचर में पाई जाती हैं, जो हाथ से ड्रॉ की जाती हैं, ठीक है। और कई बार ये नॉर मतलब होती भी हैं और कई बार ये इमेजिनरी शेप्स भी होती हैं जो कि नेचर में नहीं होती, पर फिर भी हम इसे ड्रॉ करते हैं। नेक्स्ट है curvilinear shapes. Curvilinear shapes होता है, ये कर्व लाइन से बनी होती है, इनके एजेस जो होते हैं पॉइंटेड नहीं होते, स्मूथ होते हैं, नेचुरल फीलिंग देती जाती है। और रेक्टिलीनियर शेप्स होते हैं, शार्प होते हैं, एजेस इनकी नुकीली होती हैं और ये लोग बहुत आर्टिफिशियल्स होते हैं। नेक्स्ट जो होता है हमारा एलिमेंट वो है टेक्सचर। टेक्सचर का डिज़ाइन यूज़ हम कहाँ करते हैं, जैसे टेक्सचर से टेक्सचर कैसे हम फील करेंगे, texture can be use to add complex composition of line बनाने के लिए, ठीक है। जैसे टेक्टाइल टेक्सचर होते हैं जो एक्चुअल टेक्सचर होता है, इन्हें हम छू के दे सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है। ये और दूसरा होता है विजुअल टेक्सचर, ये इसको छू के नहीं देख सकते पर ये टू डायमेंशनल में ही होता है, पर ये फीलिंग देता है आपको थ्री डी की। जैसे कि अगर डिफरेंट पेंट्स दिए जाते हैं, जैसे ऑयल हो गया, एक्रिलिक पेंट्स हो गया, ये मोटे होते हैं तो ये ओपेक फीलिंग देते हैं। लेकिन जो पतले कलर्स होते हैं जैसे वाटर कलर, ये आपको ट्रांसपेरेंसी और टेक्टाइल, ये ज़्यादा टेक्टाइल टेक्सचर्स की तरफ जाते हैं। नेक्स्ट एलिमेंट है हमारा पैटर्न। जो टेक्सचर्स होते हैं वो कई बार रिपीट होते हैं हर थोड़ी देर बाद। जो मोटिफ होता है कई बार वो ऑल ओवर अगेन रिपीट होता है या फिर किसी भी तरीके से रिपीट होता है, तो उसे हम एक पैटर्न कहते हैं। और पैटर्न बहुत अलग अलग तरीके का होता है। ब्रिक पैटर्न हो गया, ड्रॉप पैटर्न पैटर्न हो गया।
तो ये टेक्सटाइल्स में यूजुअली यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है स्पेस। स्पेस का हमें बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है डिज़ाइनिंग में, कितना स्पेस को हमें यूज़ करना है, कितना स्पेस हमें खाली छोड़ना है। कई बार हमें ओवरलैप इफेक्ट से भी यूज़ कर सकते हैं, थ्री डी का इफेक्ट आता है, ठीक है। शेडिंग से टू डायमेंशनल का इफेक्ट आता है, या कई बार थ्री डायमेंशन, मतलब शेडिंग की वजह से टू डायमेंशनल चीज़ भी हम थ्री डायमेंशनल तरीके से दिखा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है फॉर्म। कोई भी चीज़ एक मेजर की जा सकती फॉर्म के जैसे, एक कोई भी चीज़ है वो एक चीज़ मेजर करके उसका कितना हाइट है, विड्थ कितनी है, डेप्थ कितनी है, उस चीज़ को फॉर्म कहते हैं जिसका हाइट, वेट और डेप्थ होती है। फॉर्म आपकी लाइट और डार्क भी हो सकती है, शेडो से भी उसका इफेक्ट आ सकता है। फॉर्म को भी अगर हम डिवाइड करें तो आर्टिफिशियल भी हो सकती हैं, ऑर्गेनिक भी हो सकती हैं, और बहुत दो या तीन शेप से मिलजुल कर भी वो हो सकती हैं। तो आज हमने ये जाने कि एलिमेंट्स ऑफ डिज़ाइंस क्या-क्या होते हैं। Thank you for listening.